हेलो स्टूडेंट स्टूडेंट इस वीडियो में हम समझेंगे सिंबल्स को जो कि हम यूज़ करते हैं ह्यूमन Pedigree analysis में। इसका मीनिंग है कि जैसे हमें किसी भी एक जनरेशन्स के बारे में स्टडी करनी है या किसी फैमिली के हिस्टोरी के बारे में स्टडी करनी है, उसके इतिहास के बारे में स्टडी करनी है, तो हमने क्या किया यहाँ पे, हमने उसकी एनालिसिस की कुछ सिंबल्स के थ्रू और इस अध्ययन को, Pedigree analysis को हम क्या बोलते हैं, वंशावलियों का अध्ययन। सो that's means कि स्टडी ऑफ अ पेडिग्रीज। यहाँ पे हम कई सारे वंश का अध्ययन करने वाले हैं और यहाँ पे इनके लिए हम कुछ सिंबल्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। सो ये जो सिंबल्स हैं इनके बारे में समझते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सिंबल आपको दिख रहा होगा एक रेक्टेंगुलर शेप में, और ये जो सिंबल है ये रिप्रेजेंट करता है मेल को। अब वो मेल फादर है, सन है, ग्रैंडफादर है या ग्रैंडसन है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे आप सेक्सुअलिटी के बेस पे क्या बोलेंगे, इस सिंबल्स का रिप्रेजेंटेशन करेंगे एज अ मेल। Then आते हैं सर्कुलर शेप में, ये आपको एक वृत्त जैसा या सर्कुलर शेप दिख रहा है, ये रिप्रेजेंट करता है फीमेल सेक्स को। अब फीमेल क्या है, वो माँ हो सकती है, डॉटर हो सकती है, ग्रैंड मदर हो सकती है या ग्रैंड डॉटर हो सकती है। सो ये हमेशा रिप्रेजेंटेशन होगा फीमेल का। अगर आपको ऐसा शेप दिखाई देता है, ठीक है, सो ऐसा शेप क्या रिप्रेजेंट करता है कि ये सेक्स अनस्पेसिफाइड है। That's means कि ये ना तो मेल है और ना ही फीमेल है। तो ऐसे आप रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं अनस्पेसिफाइड सेक्स को। आफ्टर that आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने इन्हीं सिंबल्स को, ये मेल का, ये फीमेल का और ये अनस्पेसिफाइड सेक्स का सिंबल मैंने फॉर्म किया है और इसे सैफ्रॉन कलर से कलर किया है। सो, इसका मीनिंग है कि ये अफेक्टेड इंडिविजुअल हैं। That's means कि ये जो मेल, फीमेल और अन सेक्स अनस्पेसिफाइड आपको सिंबल्स दिख रहे हैं ये अफेक्टेड है, इन्हें कोई ना कोई डिजीज़ है, ठीक है। अगर यहाँ पे मैंने कोई भी कलर नहीं फॉर्म किया है तो इसका सिंपल सा मीनिंग है कि इनमें कोई भी डिजीज़ नहीं प्रेजेंट है, कोई भी हो सकती है, हीमोफिलिक है या कलर ब्लाइंडनेस है, जो भी एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र होती हैं, जेनेटिक डिसऑर्डर। ओके, सो ये जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये किसी ना किसी जेनेटिक डिसऑर्डर्स से ग्रसित हैं, सो ये अफेक्टेड इंडिविजुअल होंगे। Then उसके बाद आप देख रहे हैं मैंने एक रेक्टेंगुलर और एक सर्कुलर को जोड़ दिया है एक लाइन के थ्रू। सो इसका मतलब है मीटिंग। That's means कि ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये हस्बैंड एंड वाइफ का रिप्रेजेंटेशन है। आफ्टर that आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने इन दो सिंबल्स को इन दो सिंबल से ऐड किया है। सो जो ऊपर के सिंबल्स आपको दिख रहे हैं ये किसके सिंबल होते हैं, पेरेंट्स के सिंबल होते हैं, और जो उनसे एक अटैच्ड लाइन है और नीचे ये सिंबल रिप्रेजेंट करते हैं, ये चिल्ड्रंस के सिंबल्स होते हैं। ओके स्टूडेंट, एंड then उसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे वही रिप्रेजेंट मैंने किया है। यहाँ पे दो चाइल्ड थे इन पेरेंट्स के, एक डॉटर थी और दूसरा सन है। लेकिन अब ये जो मैंने नीचे फॉर्म किया है यहाँ पे आप समझ पा रहे हैं कि ये क्या है, फादर हैं, ये क्या है, मदर हैं, और उनका एक चाइल्ड है और वो चाइल्ड क्या है, किसी डिजीज़ से अफेक्टेड है। सो ये रिप्रेजेंटेशन है Pedigree analysis के कुछ सिंबल्स हैं जिन्हें हमने अंडरस्टैंड किया। अब हम आगे बढ़ते हैं, एक ओवरऑल चार्ट को समझते हैं। सो ये चार्ट आप देख पा रहे हैं कि ये एक चार्ट है जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट को। यहाँ पे रिसेसिव ट्रेट क्यों है? क्योंकि यहाँ आप देख पा रहे हैं कि ये जो पेरेंट्स हैं, जो मैंने मदर और फादर का ये रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, सो यहाँ पे आपको कोई भी कलर नहीं दिखाई दे रहा है। फॉर एग्जांपल जो मैंने प्रीवियस अभी आपको एक सैफरॉन कलर से कलर दिखाया और बोला कि भाई ये अफेक्टेड इंडिविजुअल हैं, ठीक है, इन्हें कोई ना कोई डिजीज़ है। सो वो आपको यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन यहाँ नहीं दिख रहा है। पेरेंट्स में फीचर नहीं दिख रहा है, इसका मतलब वो फीचर प्रेजेंट तो है क्योंकि उनकी प्रोजेनी में ट्रांसफ़र हुआ है, लेकिन वो रिसेसिव फॉर्म में प्रेजेंट है। ओके, सो इन्हें समझते हैं हम लोग। सो आपको यहाँ पे टोटल पहले ये समझना होगा कि इस चार्ट में कितनी जनरेशन्स को दिखाया गया है। सो ये पेरेंट्स हैं और ये इनकी फर्स्ट जनरेशन है और ये इनकी सेकंड जनरेशन है। मतलब आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक floor and second floor, so first and second floor यहाँ पे रिप्रेजेंट है। अब अगर मैं यहाँ पे एक लाइन और ऐड कर देता और यहाँ पर और दिखाता कि भाई ये जो है डॉटर है और ये सन है, तो टोटल प्रोजेनी कितनी हो जाती, थ्री, थ्री जनरेशन यहाँ पे मैं रिप्रेजेंट कर देता। ठीक है, सो समझते हैं। फर्स्ट जनरेशन हो गई कि यहाँ पे पेरेंट्स थे, ये फीमेल है, फीमेल का रिप्रेजेंटेशन कर रहा है और ये मेल का रिप्रेजेंटेशन कर रहा है। अब ये मेल और फीमेल के टोटल चाइल्ड कितने हुए, ध्यान से समझिएगा। इनको एक सन है, ये सन है, ये भी इनका सन है टू, एंड ये जो है सिंबल ये डॉटर का है। अब देखिए ये यहाँ अटैच नहीं है, तो आपके माइंड में आएगा कि भाई ये भी तो सन होना चाहिए, लेकिन ये सन नहीं है, ये इनकी डॉटर है और ये डॉटर का हस्बैंड है। इसका मतलब कि ये जो पेरेंट्स प्रेजेंट हैं, ये सिंबल जो रिप्रेजेंटेशन है ये इनका दामाद हुआ। ठीक है, देन उसके बाद ये भी इनकी क्या है, डॉटर है और ये इनका सन है। तो मतलब इन पेरेंट्स के टोटल फर्स्ट जनरेशन में प्रोजेनी कितनी फॉर्म हुई, one two three four five, five progenies हैं। फाइव प्रोजेनीज में थ्री सन है, वन टू थ्री सन है और टू डॉटर हैं, और टू डॉटर में एक डॉटर की शादी इन्होंने की है और एक डॉटर से, एक डॉटर और जो इनके दामाद हैं उनसे टोटल कितनी प्रोजेनीज हुई, सो थ्री प्रोजेनी। एक इनका बेटा है, सन है, और दो इनकी डॉटर्स हैं, बेटियां हैं। सो हम ये समझ गए एक्स सिंबल्स के थ्रू कि ओवरऑल सिंबल्स थे कितने। अब देखिए, अगर आप यहाँ पे बात करते कि अगर इनकी बेटी की, बेटे की शादी हुई होती, सो अगर हमें वो रिप्रेजेंट करना होता तो इनकी बेटे की शादी हम अगर एक फीमेल से रिप्रेजेंट करते तो ऐसे सिंबल फॉर्म होता। ठीक है, सो आई होप आप इसे समझ पाए होंगे। अब जैसे हमने बोला कि ये रिसेसिव ट्रेट है, सो रिसेसिव ट्रेट की बात की, सो इनमें किसी ना किसी के पास कोई X linked inheritance, X linked disease present होगी और जो कि किस में ट्रांसफ़र हुई, एक उनके बेटे में ट्रांसफ़र हुई है और दूसरा उनकी बेटी में, डॉटर में ट्रांसफ़र हुई है। लेकिन अब क्योंकि ये भी इनकी बेटी थी और इसकी, इनकी बेटी से ये डिजीज़ ट्रांसफ़र हुई है इनके सन में, तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे जो क्रोमोसोमल inheritance हो रहा है वो हम समझ पा रहे हैं इस Pedigree चार्ट की हेल्प से। यहाँ पे मैं कोई भी डिजीज़ नहीं आपको डिफाइन कर रहा हूँ, ये सिर्फ सिंबल के अंडरस्टैंडिंग के लिए ये चार्ट है। जब हम डिजीज़ की बात करेंगे सो वो मैं आपको अगले वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ पे सिर्फ सिंबल्स को हम समझ रहे थे, जनरेशन को समझ रहे थे, कैसे इनहेरिटेड होती हैं ये डिजीज़, हम इनको इस Pedigree analysis के सिंबल्स के थ्रू अंडरस्टैंड कर रहे हैं। सो आई होप आपको ये समझ आया होगा। Thank you.